नमस्कार दोस्तों, I welcome in visionlok. आज का हमारा टॉपिक है computer network architecture of computer network. तो Computer network architecture में हम देखेंगे कि जो हमारे कंप्यूटर हैं या जो हमारी डिवाइसेस हैं वो कैसे ऑर्गेनाइज हुई हैं, कैसे वो एक दूसरे को डेटा ट्रांसमिट कर रहे हैं, कैसे वो उस चीज़ को टास्क अलॉट हो रहे हैं, तो उस चीज़ को हम देखेंगे। तो ये हमारे दो टाइप से हमारे Computer network architecture use होता है। पहला हमारा होता है Peer to peer network और दूसरा होता है हमारा क्लाइंट नेटवर्क या Server Network, जिसको हम बोलते हैं Client server network. तो P2P में हमारा होता है कि यहाँ पर जो नेटवर्क है उसमें जो नंबर ऑफ कंप्यूटर्स हैं तो वो हर कंप्यूटर दूसरे कंप्यूटर से इक्वल प्रिविलेज के साथ कनेक्ट होता है। मतलब मान लो कि हमारा एक कंप्यूटर, एक डिवाइस ये है, हमारी एक डिवाइस ये है, एक डिवाइस ये है, एक डिवाइस ये है, तो ये डिवाइस इसके साथ कनेक्ट है, इसके साथ भी कनेक्ट है, इसके साथ भी कनेक्ट है, इसके साथ भी, ये भी आपस में कनेक्ट है। तो ये सारी हमारी डिवाइस आपस में कनेक्ट होती हैं विद इक्वल प्रिविलेज, मतलब उनमें प्रोसेसिंग ऑफ डेटा जो रहेगा वो सब में बराबर रहेगा, ठीक है। तो वो हमारा यूज करते हैं कि यहाँ पर कोई भी इनके लिए ऐसा नहीं है कि इसके लिए अलग सर्वर हो, कोई भी अलग से डेडिकेटेड सर्वर नहीं होता है P2P network. एक कंप्यूटर दूसरे से जुड़ा है, एक डिवाइस दूसरे के साथ जुड़ी है बस। तो नंबर ऑफ डिवाइस इस टाइप से आपस में जुड़ जाती हैं, ठीक है। तो यही हमारा होता है Peer to peer network. अब यहाँ पर कोई भी सेंट्रलाइज सिस्टम नहीं होता है, कोई भी हमारा सर्वर नहीं होता है, सबको इक्वल वेटेज मिलती है और सब आपस में इस टाइप से कनेक्ट होते हैं। That is called P to P network. ठीक है, इसका हमारे इसमें हम जो है कम कम जिसमें अगर इस नेटवर्क को बनाए तो स्मॉल नेटवर्क रहेगा, मतलब ऐसे नहीं कि इसमें नंबर कंप्यूटर लगा दें हमने चार पाँच कंप्यूटर दस कंप्यूटर, इतना ही हम इसमें यूज करते हैं। और दूसरा हमारा होता है client server network. Client server network के अंदर एक कंप्यूटर को प्रिविलेज ज़्यादा दी जाती है, मतलब यहाँ पर एक एंड यूजर होता है, मतलब यहाँ पर एंड यूजर होगा और दूसरी तरफ क्या होगा, हमारा सर्वर होगा, या इसको हम बोल सकते हैं क्लाइंट। तो हमारा यहाँ पर मेन कंप्यूटर होगा, हमारे यहाँ मेन कंप्यूटर होगा दैट इज सर्वर, और ये मेन कंप्यूटर हमारा अलग-अलग कंप्यूटर के साथ अटैच होगा, ठीक है। अलग-अलग कंप्यूटर हमारे अटैच होंगे इसके साथ। तो ये हमारा एक कंप्यूटर यहाँ पर अटैच हो गया, एक हमारा यहाँ पर अटैच हो गया। तो इस टाइप से इस कंप्यूटर के साथ बाकी कंप्यूटर कनेक्ट है, ठीक है। तो ये हमारा होता है। अब किसी के भी थ्रू हो सकते हैं, डायरेक्टली हो सकते हैं, जैसे इंटरनेट, इंटरनेट मीडिया के दुनिया से फेसबुक चलाते हैं, फेसबुक में क्या है, एक सर्वर रखा हुआ है, वहाँ से अलग-अलग क्लाइंट हमारे कनेक्ट हैं, ठीक है। तो हम उसके साथ डायरेक्टली जुड़े हुए हैं, लेकिन अब जुड़ने का तरीका क्या है, that is client server architecture. तो ये सब क्या बोले जाएंगे, ये हमारे सब क्या हैं, ये जो हमारे हैं क्लाइंट, ये हमारे हैं क्लाइंट और ये हमारा है सर्वर। तो क्लाइंट और सर्वर के बीच में जो नेटवर्क बन, बनता है that is called client server network. अब यहाँ पर जो हम बात करते हैं वो जो एंड यूजर है, अब एंड यूजर किस चीज़ को एक्सेस कर सकता है, किस चीज़ को एक्सेस नहीं कर सकता, क्या क्या उसको रिसोर्स जो है परमिट है, क्या क्या नहीं है, इन सब चीज़ों को कंट्रोल होता है हमारा सर्वर से। कि एंड यूजर हमारे किस किस चीज़ को देख सकता है, ये एंड यूजर ने इसका सब्सक्रिप्शन ले रखा है, ये, ये उस चीज़ को देख सकता है, ये नहीं देख सकता, इन सारी चीज़ों को कंट्रोल करता है ये चीज़। तो यहाँ पर एक कम जो हमारा सर्वर है वो इस चीज़ को काम करता है। तो मतलब सारे जो ऑपरेशन है, मान लो कि सिक्योरिटी है, ठीक है, मैनेज, मैनेज करना है उस चीज़ों को, इन सबको वही चीज़ चीज़ें देखता है। अब जैसे मान लो कि एक म-, ये मान लिया ये कंप्यूटर है, मतलब ये किसी पर्सन का कंप्यूटर है। अब इसको, इस पर्सन को फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजनी है। मान लो कि फेसबुक का हम क्लाइंट सर्वर, अ, नेटवर्क यूज कर रहे हैं, तो इस पर्सन को जो हमारा ए पर्सन है उसको बी जो कंप्यूटर है या बी जो क्लाइंट है उसको क्या है फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजनी है या कोई मैसेज भेजना है। तो ए जो है बी को डायरेक्टली नहीं भेज सकता, ए बी को डायरेक्टली भेज दे ये पॉसिबल नहीं है यहाँ पर। अब ए जो होगा बाया सर्वर बी को भेज सकता है, मतलब ए जो है सर्वर पे भेजेगा और सर्वर के थ्रू इसके बी के पास जो भी रिक्वेस्ट है या जो भी मैसेज है वो हमारा ट्रांसमिट होगा। ठीक है, तो इस टाइप से काम करता है हमारा क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर। हम फेसबुक यूज करते हैं, जीमेल यूज करते हैं, अलग-अलग चीज़ें हम यूज करते हैं। तो इस वजह से ये जो नेटवर्क है काफ़ी लार्ज हो जाता है। यहाँ पर डेडिकेटेड नेटवर्क हमें यूज करने पड़ते हैं, तो हैवी, काफ़ी हैवी सर्वर हमें यूज करना पड़ता है इतने सब काम के लिए। ठीक है, तो ये था हमारा computer network architecture. Thank you, thank you everyone.